Hello friends, welcome to JDS EDUCATIONAL ACADEMY. So आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फ्रेंड, इंटरव्यू के टाइम पे अक्सर पूछे जाने वाले questions for army public schools या फिर केंद्रीय विद्यालय। सो, काफ़ी बच्चों के कमेंट आ रहे थे कि सर हमें prt के लिए क्वेश्चंस बताइए, इंटरव्यू में कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इसको लेकर मैंने ऑलरेडी दोस्तों दो तीन वीडियोस अपलोड की है, तो जिन लोगों ने उसे ना देखा हो प्लीज़ उस वीडियो को जाके प्लेलिस्ट पे चेक करिएगा। मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, आप वहाँ जाके चेक करिएगा दोस्तों। वहाँ पे मैंने काफ़ी अच्छे क्वेश्चंस को कलेक्ट करने की कोशिश करी है, जो कि दोस्तों आपके इंटरव्यू में डेफिनेटली हेल्प करेगी। बट फिर भी दोस्तों अभी भी आपके पास अगर कोई डाउट रहता है तो मैं आप क्लियर कर देता हूँ। जो मैंने आपको वीडियोस दिया है क्या उसमें क्वेश्चंस बने हैं या नहीं बने, ये भी मैं आपको बता दूंगा। तो ये मेनली वीडियो दोस्तों मैं prt कैंडिडेट्स को डेडिकेट कर रहा हूँ कि एक फाइनली दोस्तों ग्यारह तीन को एक kvs का इंटरव्यू करवाया गया था खगोल बिहार में, जहाँ पे दोस्तों उन्होंने क्या क्वेश्चन पूछा है। एक बच्चे ने मुझे कमेंट करके रिप्लाई किया है कि सर ये क्वेश्चन हुआ था, ये क्वेश्चन पूछे गए थे मेरे इंटरव्यू के टाइम पे फॉर prt कैंडिडेट्स। तो मैं आपको वो दिखाता हूँ दोस्तों, और देखो क्वेश्चंस कैसे पूछे जाते हैं। तो आपको इसी तरीके से अपनी तैयारी करनी है। जनरल क्वेश्चन पूछे जाते हैं दोस्तों, कोई टफ क्वेश्चन नहीं होता है, बहुत ही ईजी होता है, घबराने की ज़रूरत नहीं है। तो चलिए देखते हैं, पहले उन बच्चे का कमेंट देखते हैं, फिर मैं आपको बताऊंगा दोस्तों कि उसका आंसर आपको कैसे करना है। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। इसके अलावा जो लोग हमारे चैनल पर पहली बार हैं दोस्तों, टीचिंग से रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबा लीजिएगा। सो, ये बच्चे का कमेंट आया था दोस्तों, तो आ, कल, कल के डेट में आया था, यस्टरडे। स्वीटी कुमारी इनका नाम है। इन्होंने लिखा है sir I had an interview yesterday in KVS Khagaul sir and your videos did help a lot. तो हमारी जो वीडियोस थी इनके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल कारगर, कारगर हुई थी इस इंटरव्यू में। तो इनसे जो मेनली क्वेश्चन पूछे गए तो क्या क्या थे friends, the questions were are followed like tell me something about yourself. तो दोस्तों ये जनरल क्वेश्चन होता है, किसी भी इंटरव्यू में अगर जाओगे तो ये जरूर पूछेगा friends, tell me something about yourself, अपने बारे में आप मुझे बताओ। तो आप क्या बताना है आपको पता है दोस्तों, अगर नहीं पता है तो मैं आपको इस वीडियो में ही कवर करवा दूंगा कि आपको क्या बताना है। नेक्स्ट, लाइक एंड डिसलाइक्स पूछा, यानी सिंपली आपको क्या पसंद है क्या नहीं पसंद है आपको ये बताना है। मेरिट्स एंड डिमेरिट्स, यहाँ पे मेरिट्स और डिमेरिट्स से मतलब दोस्तों आपकी स्ट्रेंथ क्या है और आपकी वीकनेसेस क्या है। मेरिट का मतलब आपके पॉजिटिव साइड्स क्या हैं, आपकी स्ट्रेंथ क्या है। डिमेरिट्स का मतलब सिंपल है कि आपकी वीकनेसेस क्या क्या है। तो ये भी दोस्तों मैंने अपने वीडियोस में डेफिनेटली कवर किया था। इसके अलावा इनको लग रहा था कि यहाँ पे मुझे एमबी वाला इंटरव्यू का फी-, फीलिंग आ रही है, that's so funny, but definitely questions बहुत ईजी थे, आप इजीली ईजी में भी इसका आंसर दे सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन इनसे पूछा गया है how do, how you will teach the concept of a, of a and in a class one and class fifth. तो आपको बताना है दोस्तों कि आप फर्स्ट क्लास को और क्लास फिफ्थ को किस कॉन्सेप्ट से पढ़ाना पसंद करोगे, कैसे पढ़ाओगे आप बच्चों को, क्योंकि आप टीचर बनने जा रहे हो दोस्तों फर्स्ट टू फिफ्थ का, तो डेफिनेटली आपको ये पता होना चाहिए कि विच कॉन्सेप्ट यू यूज्ड, है ना, क्या यूज़ करोगे आप, sorry what concept will you used. तो आपको बताना है दोस्तों कि कौन से कॉन्सेप्ट के थ्रू आप बच्चों को पढ़ाओगे। तो इन सब का आंसर मैं आपको बताता हूँ। देखो दोस्तों कॉन्सेप्ट prt में मेनली क्या है, बच्चे छोटे होते हैं तो उनको आप हमेशा डायग्राम के थ्रू समझाना है ना, डायग्रामेटिक।
डायग्राम के थ्रू, विजुअल इम्पैक्ट के थ्रू। क्योंकि विजुअल इम्पैक्ट में क्या होता है फ्रेंड, जो चीज़ें बच्चे देखते हैं ना उनको जल्दी कैप्चर करते हैं। तो कोशिश कीजिएगा विजुअल मेथड के थ्रू पढ़ाओ उनको, डायग्राम के थ्रू पढ़ाना स्टार्ट कर दो। लाइक अगर आप कैरेट के बारे में पढ़ा रहे हो, वेजिटेबल नहीं पढ़ा रहे हो, तो एक कैरेट का सिंबल बना दो वहाँ पे आप। अगर आप एनिमल्स का नेम पढ़ा रहे हो तो एनिमल का छोटा सा सिंबल बना दो, इस तरीके से, राइट फ्रेंड। नाउ अब मैं आपको बताता हूँ कि आप tell me something about yourself में क्या पूछोगे, ये सॉरी क्या बताओगे। इसका एक फॉर्मेट बनाया है, डेफिनेटली आप इसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं फ्रेंड। अदरवाइज आपके पास अगर बहुत बेटर ऑप्शन है तो आप मुझे वो एडवाइस कर सकते हैं। बट ये मैंने एक जनरल तरीका बताया है दोस्तों, जो आई थिंक ये फॉलो करनी चाहिए। और ये अगर स्टेप दोस्तों अगर आप फॉलो करते हो तो डेफिनेटली आपका जो इंट्रोडक्शन का पोर्शन होता है वो डेफिनेटली आपका अच्छा जाने वाला है। क्योंकि कहते हैं दोस्तों हाफ कहावत सुनी होगी फ्रेंड्स आपने, well begun is half done, है ना। अच्छी शुरुआत का मतलब है आधा काम हो गया। तो सिंपल सी बात है दोस्तों, आपका जो इंट्रोडक्शन होता है ना वही आपका आधा काम कर देता है। तो चलिए मैं आपको कुछ तरीके बताता हूँ दोस्तों, जो स्टेप्स आपको फॉलो करनी चाहिए अपने इंट्रोडक्शन के टाइम पे, वो क्या क्या है। आप इस वीडियो को देखिए, और अगर दोस्तों इसमें कुछ एडिटिंग की ज़रूरत है तो आप मुझे एडवाइस भी ज़रूर कर सकते हैं। सिंपली फॉर्मेट मैंने लिखा है, how to introduce yourself, कैसे बताओगे। सबसे पहले दोस्तों आप कहीं भी जाते हो तो सबसे पहले क्या करना होता है, तो ग्रीटिंग करनी होती है, है ना, विश करना होता है कोई चीज़। तो अब ग्रीटिंग भी दोस्तों आप किस तरीके से करेंगे, एक होता तरीका इनफॉर्मल, दूसरा होता फॉर्मल। तो नॉर्मल इनफॉर्मल में क्या होगा कि आप अब अपने रिलेटिव्स के लिए जो वर्ड यूज़ करते हो, लाइक हाय हेलो व्हाट्सअप, तो दोस्तों आप इंटरव्यू के लिए जा रहे हो, टीचिंग के लिए, तो आप हाई हेलो तो करोगे नहीं, है ना, आपके फ्रेंड्स तो है नहीं वो, तो आपको कैसे करना होगा दोस्तों ग्रीटिंग फॉर्मल तरीके से, like good morning ma'am, good morning everyone, good morning everybody, है ना, गुड मॉर्निंग ऑल ऑफ यू, इस तरीके से, गुड आफ्टरनून, गुड इवनिंग, इस तरीके से आप क्या करोगे, ग्रीटिंग करोगे। नेक्स्ट स्टेप जो आपको फॉलो करनी चाहिए, ग्रीटिंग के बाद सबसे पहले अपना नाम बताओगे, लाइक दिस इज़ डैश, जो भी आपका नाम हो, लाइक दिस इज़ अमित, है ना, I am Amit, myself Amit, या फिर my name is Amit. But जो बेस्ट तरीका है दोस्तों अपना नाम बताने का, वो सबसे बेस्ट माना जाता है दोस्तों, अपने बारे में बताओ, माई नेम इज़ अमित, पूरा नाम बताओ, दिस इज़ नहीं, I am नहीं, माई सेल्फ आपको इस्तेमाल नहीं करना है, कर सकते हो, बट सबसे बेस्ट जो है, जो अच्छा इंपैक्ट डालेगा वो क्या है friend, my name is Amit, पूरा नाम बताओ आप। नेक्स्ट थर्ड नंबर पे आता है दोस्तों, आप कहाँ से आए हो ये बताओ उनको कि I belongs to, I am from, I am from Patel Nagar Delhi, I am from Haryana Sonipat, ठीक है, इस तरीके से। तो ये तो प्लेस के बारे में बताओगे। अब मान लो जैसे कि इन बच्चे का खगोल में ही इंटरव्यू हुआ था, केवी का हो रहा होगा, और खगोल के ही मान लो ये रहने वाले भी थे, तो उस टाइम पे वो कौन सा वर्ड इस्तेमाल करेंगे, उस टाइम पे उनको एक वर्ड इस्तेमाल करना होगा, I am from खगोल विहार इटसेल्फ, है ना, इटसेल्फ, ये वर्ड्स दोस्तों आपको इस्तेमाल करना है कि इसका मतलब क्या है कि मैं खगोल से ही हूँ। इंटरव्यूअर को आप ये बता रहे हो इटसेल्फ बता के कि जहाँ पे इंटरव्यू हो रहा है ना, मैं वहीं से बिलोंग करता हूँ, तो सामने वाले को पता चल जाएगा कि जो ये बच्चा है, कैंडिडेट है, वो क्या है, यहीं का, यहीं नियर बाय रहने वाला है। समझ में आया फ्रेंड? तो ये आप इस्तेमाल कर सकते हैं अगर आप वहीं नियर बाय ही कहीं रहते हैं तो, और आपके एरिया में अगर आप इंटरव्यू हो रहा है तो सिंपल आप ये लिखो I am from dash itself. Clear हो गया। नाउ फोर्थ नंबर पे आता है दोस्तों, अपना फैमिली बैकग्राउंड बताइए उनको। अब फैमिली बैकग्राउंड दोस्तों, ज्वाइंट फैमिली हो मान ली तो आप सबका नाम नहीं बता सकते, सिंपल सी बात है, आप सबका नाम नहीं बताओगे। फैमिली में मेनली कौन आता है? मम्मी पापा, आपके भाई बहन, है ना। मेनली एक नॉर्मल फैमिली जो होती है आजकल आज की डेट में, अर्बन में चाहे ले लो दोस्तों, चाहे आप रूरल एरिया में चले जाओ, आपको मेनली मम्मी पापा दिखेंगे और दोस्तों उनके बच्चे दिखेंगे, सिंपल। तो आपको इसके लिए एक लाइन याद करनी है friend, in my family apart of my parents, यानी मेरी फैमिली में मेरे मम्मी पापा के अलावा पेरेंट्स में आ जाएंगे आपके मदर फादर दोनों। I have an elder dash and younger sister, मेरे मम्मी पापा के अलावा एक बड़ा भाई है और एक छोटी सिस्टर है। अब अगर मान लो ये वर्ड्स भी इस्तेमाल नहीं करना चाहते कि मेरे पास एक यंगर ब्रदर यंगर सिस्टर, तो सिंपल बताओ क्या, I have two siblings. Siblings का मतलब क्या होता है? भाई बहन। क्लियर हो गया। Next qualification, next step qualification friend, ध्यान रखिएगा ये स्टेप जो मैं बता रहा हूँ बिल्कुल आपको एग्जैक्ट ऐसे ही सामने वाले के सामने रिप्रेजेंट करना है। अगर आप ये स्टेप फॉलो करते हैं तो एक भी दोस्तों ऊपर नीचे मत करिएगा। इसके लिए आप प्रैक्टिस कर लीजिए, एक बार शीशे के आगे खड़े होइए और इसको बोलने की प्रैक्टिस करिए। नाउ नेक्स्ट क्वालिफिकेशन में कैसे बताओगे? Simple, like I am dash standard, तो ये तो आपका क्लास अकेडमिक्स के लिए हो जाता है, तो ये आपको नहीं बताना। ग्रेजुएट दोस्तों तो आई एम ग्रेजुएट सिंपल, या फिर मास्टर है तो I am post graduate simple. और अगर मान लो इसके अलावा आप कुछ कर रहे हो तो I am pursuing this and this, जो भी आप कर रहे होगे दोस्तों वो बता सकते हैं। नाउ नेक्स्ट स्टेप आता है आपका हॉबी। अपनी हॉबी बताइए सामने वाले को कि आपको क्या पसंद है, है ना। So my hobby is like listening music. अगर टीचर हो दोस्तों बुक से रिलेटेड कुछ बताइए, आई लव रीडिंग बुक्स, जो भी आपके पसंद है। जरूरी नहीं है कि आप बुक्स ही बताओ, कुछ भी जो भी आपको पसंद हो, खेलना, क्रिकेट खेलना, है ना, नाचना, डांसिंग, जो भी एक्स वाई जेड जो भी आपकी हॉबी हो आप यहाँ बता सकते हो। अब दोस्तों सारी चीज़ें हो गई, फिर भी एक ऐसा इम्पैक्ट आता है कि भाई कुछ ऐसी चीज़ें छूट जाती हैं जिससे लगता है इंटरव्यूअर हमें रिजेक्ट कर देता है। तो कुछ ऐसी चीज़ें सामने वाले को बताओ ताकि उससे लगे कि हाँ भाई ये जो कैंडिडेट है ना वो हंड्रेड परसेंट बहुत ही अच्छा है हमारे स्कूल्स के लिए। तो वो क्या होती है दोस्तों, क्वालिटी बताओ भाई, वो आपको क्यों सेलेक्ट करे, रीज़न तो बताओ, एक रीज़न बताओ कि भाई आपको क्यों सेलेक्ट कर ले, राइट ना। तो क्या बताओगे? नॉर्मल जो होता है दोस्तों आप इसमें क्वालिटी ही आती है। क्वालिटी में जैसे मान लो मैं बोल दूँ I wake up in early morning, मैं क्या करता हूँ सुबह बहुत जल्दी उठता हूँ, तो मैंने क्या बता दी उसको, अपनी क्वालिटी बता दी कि मैं ना सुबह जल्दी उठ जाता हूँ। तो सुबह उठने का मतलब क्या है, सामने वाला पता चल जाएगा भाई सुबह उठता है तो स्कूल पे क्या हो जाएगा, टाइम से पहुँचेगा, है ना, क्लास टाइम से होगी। तो दोस्तों दोस्तों क्वालिटी जो है पता चल गई सामने वालों की आप क्या हो, बहुत जल्दी सुबह उठ जाते हो, तो स्कूल पे टाइम पे, स्कूल जो है टाइम पे आप इजीली पहुंच जाओगे। आपका सिलेक्शन दोस्तों डेफिनेटली हो जाएगा।
तो ये कुछ पॉइंट्स थे जो मुझे मैंने आपको बताया है। आई होप दोस्तों ये हेल्पफुल हो, और अगर हमारी वीडियो पसंद आ रही हो दोस्तों तो प्लीज़ लाइक जरूर कर दीजिएगा। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं और देखते हैं क्या क्वेश्चन था, आप उसका आंसर कैसे करोगे। सो ये हो गया friend tell me something about like और डिसलाइक, क्या पसंद है क्या नहीं पसंद, तो ये आप बता ही सकते हो फ्रेंड, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है कि आप नहीं बता सकते। तो जो भी आपको पसंद है आप बता देना। दो तीन लिस्ट बना लेना आपकी कम से कम। मेरिट एंड डीमेरिट्स, भाई आपके मेरिट्स क्या हैं, स्ट्रेंथ क्या है और वीकनेसेस क्या है। तो यहाँ पे मैंने कुछ क्वेश्चन ऑलरेडी कलेक्ट किए हुए थे जो मैंने आपको लास्ट वीडियो में प्रोवाइड किया था। लाइक देखो, व्हाट इज़ योर स्ट्रेंथ, तो आप बता दें एनालिटिकल स्किल्स अच्छी है, कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छी है, लीडरशिप स्किल्स अच्छी है, है ना, ability to work in a team. एक टीचर के लिए दोस्तों सबसे बड़ी बात क्या है कि वो टीम में वर्क कर सकता है, ये उसकी क्या स्ट्रेंथ है, है ना। He is hard working, punctual, loyal. तो अगर ये वर्ड्स इस्तेमाल करोगे दोस्तों तो आपकी स्ट्रेंथ क्या हो जाएगी, अच्छी हो जाएगी डेफिनेटली। ये आपकी स्ट्रेंथ है, आपकी पॉजिटिव साइड है। तो ये लास्ट पॉइंट दोस्तों आप जरूर ध्यान रखिएगा, ability to work in a team, ठीक है। नाउ वीकनेस में फ्रेंड्स आप ये इस्तेमाल कर सकते हो, I focus too much on the details, right. भाई अब इससे क्या इम्पैक्ट पड़ेगा सामने वाले के सामने कि भाई डिटेल में पड़ेगा तो कोई चीज़ें स्किप नहीं करेगा बच्चा, है ना। I have trouble saying no, कभी भी मैं नो नहीं कह सकता। सिंपल सी बात है भाई, अगर ले ज़्यादा टाइम पे भी अगर करना होगा, काम करना पड़े तो वो क्या कर सकता है, कर सकता है। तो ये ऐसे वीकनेसेस हैं जो डेफिनेटली आपको बैकअप करेगा, ये आपके लिए नेगेटिव नहीं होगा दोस्तों, पॉजिटिव इंपैक्ट डालेगा। I could use more experience in dash, I something lack confidence, lack of confidence, right. I have hard times getting to go of the project like that, I get impatient with the projects run beyond the deadline. तो ये सारे क्या है दोस्तों पॉजिटिव वीकनेसेस हैं, ये आपके स्ट्रेंथ के लाइक काम करेगी। तो ये मैंने ऑलरेडी आपको बताया दोस्तों आपकी अपनी वीडियोस में, तो मैं इसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप इसे ज़रूर देख लीजिएगा इस वीडियो को। नाउ ये दोस्तों how you will teach the concept of of an class first and fifth, तो कैसे पढ़ाओगे, तो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया था स्टार्टिंग में कि किससे पढ़ाओगे आप, डायग्राम के थ्रू, कि लाइफ से रिलेट करके, डेमो दे के, इमेज बना के। मान लो फूल के बारे में पढ़ा रहे हो तो भाई फूल बना दो वहाँ पे, एक बच्चे को समझ में आ जाएगा भाई कौन सा फूल है ये, राइट ना। तो ये तरीके थे जो मुझे आप लोगों को बताने थे फ्रेंड्स कि ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और डेफिनेटली आपको आंसर भी इसी तरीके से करने होंगे। सो, इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। If you like my video then please do like, share and subscribe my channel. और अगर कोई सजेशन है फ्रेंड तो भी आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। Thank you so much friends and all the best.